मुझे याद है सत्तर के दशक में ऐसी फिल्में थीं, हिंदी फिल्में, अधिकांश मैंने नहीं देखी, मगर लोग मुझे बताते थे उनमें कुछ अभिनेता ऐसे थे जिन्हें बलात्कार विशेषज्ञ कहा जाता था। देखिए, समाज में हिंसा है, आपको उसे छिपाने की जरूरत नहीं है, मगर क्या आप उसका गुणगान कर रहे हैं या इस रूप में उसे दिखा रहे हैं कि लोग कहें ऐसा नहीं होना चाहिए?
So, नमस्कार सद्गुरु।
सेक्रेड गेम्स भारत में सबसे लोकप्रिय टीवी सीरीज़ में से एक है। इसमें सेक्स और हिंसा के बहुत अधिक दृश्य हैं। जिसमें इतनी हिंसा और सेक्स को दर्शाया गया है, वह इतना लोकप्रिय क्यों है और क्या इन्हें कला के रूप में अनुमति दी जानी चाहिए?
देखिए, इस सवाल पर बात भी करने का खतरा ये है कि अगर आप इस सवाल को उठाएँगे तो तुरंत कुछ लोग सोचने लगते हैं कि सही और गलत की उनकी अपनी सोच को दूसरे लोगों पर थोपा जा सकता है, जो कारगर नहीं होगा। एक मुक्त समाज में ये काम नहीं करेगा। साथ ही ये फिल्मों में हिंसा, भारी हिंसा और बहुत ही घटिया तरीके, आमतौर पर सेक्सुअलिटी का अर्थ है एक स्त्री के साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया जा रहा है। मुझे याद है कि सत्तर के दशक में ऐसी फिल्में थीं, हिंदी फिल्में, अधिकांश मैंने नहीं देखी, मगर लोग मुझे बताते थे कि उनमें कुछ अभिनेता ऐसे थे जिन्हें बलात्कार विशेषज्ञ कहा जाता था। तो हर फिल्म में एक बलात्कार होना ही था। कुछ समय के लिए ये एक स्टैंडर्ड सा बन गया। तो वे सभी लोग जिन्होंने वो फिल्में देखीं, बच्चों के रूप में, क्योंकि उन्हें कोई अडल्ट सर्टिफिकेट नहीं दिया गया था, कोई भी जाकर देख सकता था, उन्हें लगता था कि एक स्त्री से पेश आने का यही तरीका है। अब जब सड़क पर बलात्कार होते हैं तो आप हैरान क्यों होते हैं, मैं पूछ रहा हूँ। हमने ही उन्हें सिखाया है। सिनेमा भले ही एक कमर्शियल उद्योग हो, मगर समाज पर उसका गहरा असर पड़ता है। देखिए, कुछ और देशों में लोग फिल्म देखते हैं, घर जाते हैं और उसके बारे में भूल जाते हैं। यहाँ ऐसा नहीं है। हम उन्हें नेता भी चुनते हैं, क्योंकि इस देश में सिनेमा सिर्फ सिनेमा नहीं है, सिनेमा वास्तविकता से कहीं अधिक है। जब ऐसा है तो मेरे विचार में उसे अधिक जिम्मेदारी से बनाना चाहिए। हम क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं?
अगर आप उसे बाहर से काबू में करने की कोशिश करेंगे तो वो बदसूरत हो जाएगा। अगर लोग किसी भी चीज़ का और हर चीज़ का इस्तेमाल समाज की कीमत पर सिर्फ़ पैसे कमाने के लिए करेंगे तो यह निश्चित रूप से बदसूरत हो जाएगा। मैं नहीं जानता कि ये टेलीविज़न सीरियल कौन सा है, क्योंकि मुझे कभी देखने का समय नहीं मिलता। वो जो भी है, मैं संदर्भ नहीं जानता। देखिए, समाज में हिंसा है, आपको उसे छिपाने की ज़रूरत नहीं, आप उसे दिखा सकते हैं। समाज में कामुकता है, आपको उसे छिपाने की ज़रूरत नहीं, आप उसे दिखा सकते हैं। मगर क्या आप उसका गुणगान कर रहे हैं या इस रूप में उसे दिखा रहे हैं कि लोग कहें ऐसा नहीं होना चाहिए? आपने बलात्कार दिखाया क्योंकि ऐसा हुआ। जब लोग उसे देखें तो उन्हें कहना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर वे सोचते हैं वाह ऐसा ही होना चाहिए, फिर आप कैसा समाज बना रहे हैं? तो ये सवाल कई बार मेरे पास तमाम अलग-अलग रूपों में आया है, इस तरह के सवाल। मेरे ख्याल से लोग कला के पीछे छिप रहे हैं। माफ कीजिए अगर मैं अगर मैं कुछ गलत कह रहा हूँ। लोग कला शब्द की आड़ ले लेते हैं। अगर ये कला है तो उसे इतना कमर्शियल नहीं होना चाहिए। आप कॉमर्स कर रहे हैं और उसे कला कह रहे हैं। उसमें थोड़ी कलाकारी हो सकती है, हम इसे समझते हैं। मगर एक समय था जब हम बड़े हो रहे थे, कला फ़िल्में होती थीं और कमर्शियल फ़िल्में होती थीं। अब ऐसा कुछ नहीं है, कमर्शियल फ़िल्में ही कला हैं। कमर्शियल फ़िल्में मुख्य रूप से पैसा कमाने के लिए बनाई जाती हैं। कोई पैसा बनाने के लिए पैसा लगाता है, कॉमर्स में कोई बुराई नहीं है।
Because?
कॉमर्स में कोई बुराई नहीं है, देश का कॉमर्स हर स्तर पर विकसित होना चाहिए। तो मनोरंजन भी कॉमर्स है, ये ठीक है। अगर वो कॉमर्स है तो उसे नियंत्रित होना चाहिए। उसके लिए थोड़ा, हर कॉमर्स के लिए समाज में एक तरह का नियंत्रण होता है, है ना? इस समाज में हालाँकि आज हर कोई, कम से कम कई लोग, बड़ी संख्या में लोग शराब पीते हैं, मगर फिर भी हमने उस पर नियंत्रण रखा है कि आप शराब का विज्ञापन नहीं कर सकते। वे एक शराब की बोतल दिखाएँगे और बताएँगे सीडी और संगीत, हाँ या ना?
Yes or no?
Sparkle water.
Soda water तो ठीक है, मगर सीडी और संगीत ये कैसे आ गया मैं नहीं जानता। खैर, मैं कह रहा हूँ कि जब हम देखते हैं कि वो समाज को बड़े पैमाने पर प्रभावित करेगा तो नियंत्रण होते हैं। तो अगर अगर कोई चीज़ समाज को प्रभावित करने जा रही है तो किसी तरह का नियंत्रण ज़रूर होना चाहिए। सबसे बेहतर होता है कि आत्मनियंत्रण लगाया जाए, बजाय कि कोई सरकारी एजेंसी उसे थोपे, क्योंकि फिर वो कुछ और बन जाएगा, वो बहुत बदसूरत हो जाएगा। कोई जो उसके बारे में कुछ नहीं जानता, इसका मकसद ये तय करना नहीं है कि लोगों को क्या देखना चाहिए और क्या नहीं। ये इस बारे में है, हम समाज को किस ओर ले जाना चाहते हैं। मैं इस टेलीविज़न सीरियल के बारे में नहीं जानता। मैं लगातार सभी ऐसे वीडियो गेम्स के बारे में बोल रहा हूँ। एक पाँच साल के बच्चे को लोगों को गोली मारने में मज़ा आता है। यही एक गेम है जो वो खेलता है। उसे स्क्रीन पर लोगों को गोली मारने, गोली मारने और गोली मारने में ही मज़ा आता है। ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि इससे कहीं खून नहीं निकलता। ये ठीक है, वहाँ फैलता है, मगर वो ठीक है। अब जब वो 18 साल का हो जाएगा तो क्या वो थोड़ा असली मज़ा नहीं लेना चाहेगा? हेलो? अमेरिका में स्कूलों में गोलीबारी हो रही है। लोग सोचते हैं ये अमेरिका की दिक्कत है। नहीं नहीं नहीं। अगर भारतीय घरों में बंदूकें होती तो यहाँ भी होता। हेलो? आपको लगता है कि यह नहीं होगा? अमेरिका में हर घर में एक से अधिक हथियार है, ठीक है? लगभग हर घर में एक से अधिक हथियार है, कम से कम। वहाँ कम से कम एक शॉटगन और एक हैंडगन है, निश्चित रूप से।
We have toy guns.
वो नहीं, मैं असली बंदूकों की बात कर रहा हूँ। तो उनके पास बंदूक है, इसीलिए यह सिर्फ़ अमेरिका में हो रहा है। लेकिन अगर भारतीय घरों में हथियार होते तो यहाँ भी बच्चे निश्चित रूप से एक दूसरे को गोली मार रहे होते। जब भावनाएँ भड़कती हैं तो आप गोली मारना चाहते हैं, है ना? तो अगर चार पाँच साल की उम्र से आप अभ्यास कर रहे हैं कि लोगों को गोली कैसे मारें, जब आप सोलह, सत्रह, अठारह के होते हैं, आप असली चीज़ नहीं चाहते? क्या आप असली खून नहीं देखना चाहते? मुझे नहीं दिखता क्या गलत है। अगर आप लगातार अपने बच्चों को स्क्रीन पर यह करने के लिए तैयार करते हैं तो आपको क्या परेशानी है अगर वो असली में ऐसा करें? या उसका दोस्त असली में ऐसा करे और आपके बच्चे को गोली मार दे? क्या समस्या है मैं पूछ रहा हूँ? क्योंकि आपको समझना चाहिए कि हर कार्य के कुछ परिणाम होते हैं। इसे उन लोगों को ज़िम्मेदारी से संभालना चाहिए जो ऐसी चीज़ें बना रहे हैं। अगर आप हर चीज़ के लिए नियम कानून लाते हैं तो समाज बदसूरत हो जाता है।
सरकार इन चीज़ों को मैनेज नहीं कर सकती, लोगों को इन चीज़ों को मैनेज करना चाहिए। अगर कोई ऐसी चीज़ बना रहा है तो लोगों को जाकर उसे नहीं देखना चाहिए, मगर नहीं, वे सब जाकर उसे देखना चाहते हैं। कहीं ना कहीं उन्हें मज़ा आता है, है ना? आज आप कोई भी हॉलीवुड फ़िल्म देख लें, वो पहले की तरह नहीं है। वे पहले भी शूटिंग करते थे, मगर अब ऐसा होता है, गोली आती है और दिमाग के परखच्चे उड़ जाते हैं, फिर उसे दोबारा दिखाया जाता है, फिर स्लो मोशन में परखच्चे उड़ते दिखाए जाते हैं। लोग इसका मज़ा ले रहे हैं। एक बार जब आप इन चीज़ों का मज़ा लेने लगते हैं तो सड़क पर हिंसा होना तय है। सवाल बस क्रमिक बढ़ोतरी का है, है ना? तो हम किस तरह का समाज बनाना चाहते हैं? जो लोग बड़े पैमाने पर समाज पर असर डालते हैं, चाहे वे कलाकार हों, राजनेता हों, मीडिया वाले हों, आध्यात्मिक गुरु या धार्मिक गुरु, जिनका भी लोगों पर प्रभाव होता है, उन्हें अपने अंदर देखना चाहिए कि हमारे कार्यों का क्या नतीजा होगा। इतनी ज़िम्मेदारी सबके अंदर आनी चाहिए।